आज जो मैं आपको शरबत बताने वाली हूँ, यकीन जानिए इससे आपकी स्किन बहुत अच्छी रहेगी। ना कोई शुगर है, ना कोई शरबत, ना कोई सिरप, बट एकदम टेस्टी, यमी एंड एकदम मीठा। अरे इफ्तारी में जब आप पियोगे एनर्जी की तो मिलेगी, बट स्किन इतनी खूबसूरत रहेगी। इसके फ़ायदे सुन के आप हैरान रह जाओगे। तो फिर वेट किस बात का, पूरा वीडियो देखो एंड कमेंट में जरूर बताना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, हेलो, मेरा नाम है Aasefun। ये मैंने क्या किया है, एक कप पानी पानी ले रही हूँ एक कढ़ाई में या एक पतीली में, जिसमें आपको लेना हो। अगर आपको पसंद हो तो आप क्रिस्टल जेली जो मार्केट में इजीली मिलती है उसका भी यूज़ कर सकते हो, बट उसमें शुगर रहती है तो मैं शुगर का यूज़ करने वाली नहीं हूँ। ये है मिश्री, यानी जिसको खरी शक्कर भी बोलते हैं वो है। तो पानी में मैंने खरी शक्कर मीन्स मिश्री डाली और इसमें दो चम्मच ऐड करूँगी कॉर्नफ्लोर के। हाँ, एकदम यूनिक ड्रिंक है, तो डेफिनेटली इस रमज़ान में आप जरूर ट्राई करना और इसके फ़ायदे भी सुनते जाना। तो इसको अच्छे से पकाना ताकि जो हमारा कॉर्नफ्लोर है और शक्कर है, जो मीन्स मिश्री है, वो अच्छे से पक जाए और उसका कलर एकदम चेंज होना चाहिए, ट्रांसपेरेंट कलर में वो आ जाए। आप देख सकते हो एकदम ट्रांसपेरेंट कलर में आ गई है। अगर आपको क्रिस्टल जेली यूज़ करना हो तो कर सकते हो, बट उसमें शुगर रहती है तो वो मैंने अवॉइड किया है। मैंने मिश्री का यूज़ किया है और घर की नॉर्मल मैंने ये ड्रिंक में या शरबत में मैंने शुगर का भी ज़रा भी यूज़ नहीं किया है। तो आप देख सकते हो जो कॉर्नफ्लोर का कलर है वो अच्छे से ट्रांसपेरेंट हो गया है। अभी दो कलर में मैं ये जेली बना रही हूँ। ये डेकोरेशन के लिए ये ऑप्शनल स्टेप है, बट रमज़ान में दस्तरखान में हम कुछ भी ग्लास ड्रिंक सर्व करते हैं तो लुक अच्छा आने के लिए ये मैं जेली बना रही हूँ। अगर आपको ये पसंद नहीं है, कलर आपको अच्छा नहीं लगते तो ये स्टेप आप फॉलो मत करना, उसके आगे का स्टेप फॉलो करना। तो ये मैंने orange and green food colour लिए है और उसको अच्छे से प्लेट में सेट कर लिए। उसको अच्छे से सेट होने के लिए रख देती हूँ। एंड दूसरी तरफ मैंने क्या किया है, ये मैंने दूध लिया है, मतलब ये पौना लीटर दूध है। इसमें मैंने क्रीम या मावा के कुछ नहीं डाला। अभी इसको फ्रेश दूध है, इसको मैंने गर्म करने के लिए रख देती हूँ। तब तक मैं क्या करती हूँ, इसमें मिक्सर में वापस ऐड करूँगी ये हमारी मिश्री यानी खरी शक्कर। इसको अच्छे से पीस लेना और दूध थोड़ा गर्म होने के बाद इसमें छः चम्मच ऐड करना। अगर आपको मन हो तो आप सात चम्मच भी ऐड कर सकते हो। मिश्री के पहला फ़ायदा सुनो, आपकी आंखों की रोशनी बढ़ती है, एनीमिया खून की कमी दूर होती है। दूध में मिश्री डाल के पीने से इंसान बूढ़ा जल्दी नहीं होता, मीन्स स्किन एजिंग स्लो हो जाती है। जो मोस्टली लोग विटामिन्स के ये टेबलेट लेते हैं तो उसके लिए बहुत अच्छा है। थकान दूर होती है, एनर्जी लेवल हाई होता है, पाचन शक्ति ठीक होती है। अभी दूसरी तरफ जब तक मिश्री एंड दूध पक रहा है तब तक मैंने एक तो कटोरे में दूध लिया है और उसमें डेढ़ चम्मच जितना कस्टर्ड पाउडर डालना, because हमको थोड़ा थिकनेस वो ड्रिंक बनाने का है। और ये जो हमारा मिक्सर था उसमें मैंने ये दस काजू, दस बादाम एंड दस पिस्ता, बादाम एंड पिस्ता के ऊपर की स्किन निकाल लिया, उसमें थोड़ा पानी डाल के मिक्सर में क्रश करना। आपको पता ही है ड्राई फ्रूट में एंटीऑक्सीडेंट रहता है जो आपकी एजिंग प्रोसेस को स्लो करता है। तो ये पीसने के बाद ये जो हमारा दूध गर्म हुआ होता है उसमें ये ऐड कर देना और उसमें अच्छे से मिक्स करना। आँखों के लिए मिश्री बहुत अच्छी है, पाचन शक्ति को भी ठीक करेगी। जब पाचन शक्ति ठीक होगी, एनीमिया दूर होगा, मतलब खून अच्छा होगा, तो आपको मतलब ऑक्सीजन ऑटोमेटिक स्किन पे दिखेगा और आपकी स्किन ऑटोमेटिक ग्लो करेगी। इसमें हमने जो कस्टर्ड पाउडर पकाया, डिल्यूट करके रखा था वो भी इसमें ऐड कर देना। उसका थोड़ा पाँच से दस मिनट पकाना ताकि वो अच्छे से थोड़ा थिक हो जाए। उतना ही हमको पकाने का है, बहुत ज़्यादा भी पकाने की ज़रूरत नहीं है। आप देख सकते हो मेरा थिक हो गया है, तो अभी इसको मैं ठंडा होने देती हूँ। ठंडा होने के बाद इसमें ऐड करेंगे बहुत सारी चीज़ें जो ड्रिंक को टेस्टी के साथ हेल्दी भी बनाएगी। तो आप देख सकते हो मेरा ये बेचारा पतीला ठंडा हो गया है और इसकी आप थिकनेस भी देख सकते हो। हमने कुछ मावा, कंडेंस मिल्क या मलाई क्रीम कुछ नहीं डाला और इसमें ऐड करेंगे केसर। आपको पता है केसर स्किन के ग्लो के लिए बहुत अच्छी रहती है। अगर आप केसर ऐड नहीं करोगे तो आपको येलो फूड कलर ऐड करना पड़ेगा। मैंने केसर ऐड किया है because skin के लिए केसर बहुत अच्छी रहती है और सर्दी के लिए, खांसी के लिए भी अच्छी है। ये क्रिस्टल झीली, मतलब जो हमने कॉर्नफ्लोर वाली झीली जमाई थी, ये दोनों डाल देना है, ऑरेंज एंड ग्रीन कलर की। थोड़ा मैं डेकोरेशन के लिए दो तीन पीस रखती हूँ, ग्रीन के भी रखती हूँ एंड ऑरेंज के भी रखती हूँ। ये स्टेप आपको बोली थी नहीं करना हो तो आप मत कर सकते हो, बट ग्लास सर्व करोगे तो लुक अच्छा आएगा, इसके लिए मैंने ये स्टेप किया है। बस इसमें ऐड करना चिया सीड्स। आपको पता है चिया सीड्स भी हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छे हैं। ये मेरे सूखे हुए थोड़े गुलाब के पत्ते हैं वो मेरे पास थे, और ये बादाम, बादाम तो आपको पता है स्किन के लिए बहुत अच्छी है, और चिया सीड्स भी आप देख सकते हो। तासीर ठंडी रहती है तो गर्मी में बॉडी को कूलिंग इफेक्ट देता है और आपका वजन भी बढ़ने नहीं देता, तो ये डालना। ये सब डाल के इसमें थोड़ा डालना बर्फ़ और ये ड्रिंक को ठंडा ठंडा ये सर्व करना। डेफिनेटली एक बार आप जब पियोगे ना, आपका वजन भी कम होगा। शुगर वाली चीज़ें हम बहुत रमज़ान में खाते हैं, ये ड्रिंक हेल्दी भी है, टेस्टी भी है, उसका टेस्ट बहुत अमेजिंग है, एंटीऑक्सीडेंट है, एनर्जी लेवल के लिए अच्छा है, बालों के लिए अच्छा है, खूबसूरत स्किन के लिए अच्छा है, because हमने चिया सीड्स, केसर वो सब भी डाला है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करना। इसका येलो कलर केसर की वजह से आया है।
आप देख सकते हो मैंने ब-, ग्लास में बर्फ़ एंड थोड़ी जो हमने झीली बचा के बेचारी को रखी थी वो डाल दी है और इसको अच्छे से ग्लास में डाल देना। ठंडा ठंडा ये ड्रिंक बहुत अच्छा लगेगा। तो आप कब बना रहे हो वो भी कमेंट में बताना, रेसिपी पसंद आई कि नहीं वो कमेंट में बताना, इंस्टाग्राम पे फॉलो करना Aasefun Dera and subscribe to my channel and click the bell icon, ताकि मैं और इतने अच्छे अच्छे और एनर्जी से भरे ड्रिंक और वीडियो लाऊं, ताकि आपकी बॉडी स्किन के लिए भी अच्छा हो, आप न्यू सीख सको उसके लिए। ऊपर से मैंने थोड़ा वापस बादाम एंड जो हमारे गुलाब के फूल थे वो मैंने डाली हूँ। मुझे लगता है इस बार आप ये ज़रूर ट्राई करोगे, ज़रूर ट्राई करना। विदाउट शुगर है तो आपके शुगर के लिए भी अच्छा है। जो हमने मिश्री डाली है वो आँखों की रोशनी के लिए भी अच्छी है, प्लस आपकी बॉडी के लिए अच्छी है। जब आपका खून अच्छा होगा, आपकी स्किन ऑटोमेटिक ऑक्सीजन मिलेगा तो ऑटोमेटिक ग्लो भी करेगी। चिया चीज़ की वजह से आपका वज़न भी काबू में रहेगा। तो मुझे कमेंट में बताना ये ड्रिंक आपको पसंद आई कि नहीं आई। I hope so you like this my video. Subscribe to my channel, click the bell icon. Okay bye, अल्लाह हाफिज़ and thank you so much.